हेलो दोस्तों, oil and gas sector से WINDFALL टैक्स की बात करेंगे। फिर से चेंज हुआ है, जुलाई वन को पहली बार आया था। इंपैक्ट क्या पड़ेगा ऑयल इंडिया ONGC पर, उस पर हम बात करेंगे। और स्पेशल फोकस वीडियो का ऑयल इंडिया पर रहने वाला है। बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं, हम वैल्यूएशंस पर, टारगेट्स पर सब कुछ डिस्कस करेंगे ऑयल इंडिया के। लेकिन सबसे पहले हुआ क्या है, WINDFALL टैक्स क्या है, तो देखिए जो WINDFALL टैक्स है गवर्नमेंट ने जुलाई वन को लगाया हुआ था, ठीक है। जुलाई वन को WINDFALL टैक्स लगा था क्योंकि तेल के जब प्राइसेस बढ़े थे, खासकर आप देखेंगे जियोपॉलिटिकल रशिया यूक्रेन के जो इश्यूज है उसके बाद से, तो जो तेल बनाने वाली कंपनियाँ हैं, ठीक है, नोट करिएगा, तेल बनाने वाली कंपनियाँ, और जो भारत में खासकर आपको ऑयल इंडिया और ONGC देखने को मिलेगी, खास रिलायंस भी है वैसे, ठीक है, लेकिन फोकस हम लोग का इन दोनों कंपनियों पर है, ठीक है। आज तो ये कंपनियाँ बहुत ज्यादा प्रॉफिट कर रही थी, तो प्रॉफिट कर रही थी, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट कर रही थी, तो गवर्नमेंट ने जुलाई वन को टैक्सेस लगा दिया। उन टैक्सेस का नाम था WINDFALL टैक्स। मतलब आप अगर पेट्रोल डीजल अगर आप निर्यात कर रहे हैं, ठीक है, तो आपको गवर्नमेंट को टैक्सेस देने पड़ेंगे, ठीक है। तो एक चीज गवर्नमेंट ने कही कि चूँकि तेल के प्राइस बहुत ही ऊपर नीचे होते रहते हैं, तो हम हर पंद्रह दिनों में जो प्राइसेस हैं, जो WINDFALL टैक्सेस जो है, वो हम एक तरीके से चेंज करते रहेंगे, ठीक है। तो जुलाई वन को उन्होंने क्या किया था, जो पेट्रोल है और एटीएफ, एटीएफ का मतलब होता है एयरलाइन का जो टरबाइन फ्यूल होता है वो, ठीक है। तो छह रुपए का उन्होंने तेल का टैक्स लगाया था, तेरह रुपए उन्होंने डीजल के एक्सपोर्ट्स पर लगाए थे, और जो भी क्रूड प्रोड्यूस हो रहा है उस पर twenty three thousand two hundred twenty rupees पर टन का उन्होंने टैक्स लगाए थे। चेंज करते रहे, चेंज करते रहे। अगस्त की शुरुआत में भी उन्होंने चेंज किया, लेकिन अब अगस्त बिल्कुल इंडिपेंडेंस डे के बाद से अभी फिर से उन्होंने, फिर से उन्होंने नया जो है यहाँ पर रिवाइज किया हुआ है, तो डीजल के प्राइसेस को सात रुपए कर दिया है। जो शुरुआत में तेरह रुपए था वो पाँच रुपए उन्होंने इन्फेक्ट कर दिए थे, तो दो रुपए एक्चुअली में उन्होंने पंद्रह दिनों में बढ़ाए हैं, ठीक है। एटीएफ को उन्होंने स्क्रैप कर दिया था, बिल्कुल हटा ही दिया था, तो उन्होंने और दो रुपए उसमें ऐड किए हुए हैं। और पेट्रोल पर भी उन्होंने स्क्रैप अगस्त की शुरुआत में किए हुए थे, तो ये छह रुपए से जीरो हो चुके हैं, जो अभी भी जीरो है, ठीक है। और जो क्रूड का जो प्रोडक्शन है तेईस हजार जो आप देख रहे हैं, तो वो उन्होंने तेरह हजार कर दिया है, तो ये उन्होंने घटाया हुआ है। आप स्टॉक में भी आप इंपैक्ट देखेंगे, बहुत ही गंदा या नेगेटिव इंपैक्ट नहीं पड़ा है। कुछ ONGC का भी जो प्राइस है कुछ वन परसेंट के आसपास डाउन है, और कुछ वन पॉइंट सिक्स परसेंट जो है ऑयल इंडिया का भी जो शेयर प्राइस है वो आपको डाउन देखने को मिलेगा। तो एक्चुअली में ये इन कंपनियों के लिए बहुत ही नेगेटिव है। जब भी WINDFALL टैक्स एक्चुअली में आता है तो मार्केट भी कहीं ना कहीं इस न्यूज को, इस इवेंट को एब्जॉर्ब कर रही है, जो कि कंपनियों के लिए एक पॉजिटिव चीज हमको बिल्कुल देखने को मिल रही है। अब यहाँ हो क्या रहा है, ठीक है, समझने की कोशिश करते हैं। ग्लोबली अब ऑयल के प्राइसेस कम होने शुरू हो गए हैं, तो कम होने शुरू हो गए हैं, कारण है रिसेशन, स्लो डाउन, चाइना से अच्छी न्यूज नहीं आ रही है, यूरोप है, यूएस है, वहाँ से भी बहुत अच्छी न्यूज अभी फिलहाल हमको देखने को नहीं मिल रही है। तो रिसेशन, स्लो डाउन का एक खतरा है ही, तो तेल के प्राइसेस कम हो रहे हैं और हमने देखा किस हिसाब से यहाँ तेरह रुपए से या फिर बिल्कुल कम हो गए, छह रुपए से जीरो हो गए। तो अब ये एक चीज हुई है, तो WINDFALL टैक्सेस कम हो रहे हैं। दूसरी चीज आपको हमको जो समझ में आ रही है कि गवर्नमेंट भी ऐसा बहुत नहीं कर रही है कि कंपनियों के पूरे प्रॉफिट मार्जिन को ही उड़ा दे, ठीक है। अगर ऐसा होता तो शायद ONGC 134 में नहीं और नीचे होता, ऑयल इंडिया कुछ 188, 199 में नहीं आज और नीचे होता। तो कहीं ना कहीं पचहत्तर डॉलर का जो तेल का प्राइसेस है वहाँ तक उन्होंने रियलाइजेशन को कैप किया हुआ है और उसके ऊपर कुछ भी कंपनियाँ कमा रही है तो वो टैक्सेस लगा रही है, जो भी सुपर नॉर्मल जो भी प्रॉफिट हो रहे हैं उनके। तो ये भी प्रॉफिट जो है फिर भी अगर आप देखेंगे कोविड के लेवल से ऊपर ही है, क्योंकि उस समय में भी जो तेल के प्राइसेस थे रियलाइजेशन उनका 40, 50, 60 डॉलर के आसपास ही होता था। तो 75 डॉलर फिर भी ठीक है, बहुत खराब नहीं है। जी हाँ, 90 100 डॉलर होता है, ये टैक्सेस नहीं होते तो फिर तो बहुत अच्छा होता, तो फिर तो शायद आज ऑयल इंडिया भी 190 में नहीं और ऊपर होता, या ONGC भी शायद और ऊपर होता, लेकिन अब वो सिचुएशन नहीं है। तो एक चीज है कि सुपर नॉर्मल प्रॉफिट पर गवर्नमेंट टैक्स लगा रही है, तो ये हमको ध्यान में रखना है। ओके, अब इस चीज का जो इंपैक्ट है ऑयल इंडिया और ONGC पर न्यूट्रल अभी फिलहाल पड़ रहा है। तो अब जो इंपॉर्टेंट चीज है ऑयल इंडिया के लिए जो समझनी है इन्वेस्टर्स को, वो है उनका ऑयल आउटपुट बढ़ना, जो कि पिछले अगर आप देखेंगे, अगर आप ईयर ऑन ईयर देखेंगे तो वो ग्रोथ हो रहा है। सिमिलरली ईयर ऑन ईयर अगर आप देखेंगे तो ग्रोथ गैस का भी जो प्रोडक्शन है वहाँ पर भी हो रहा है। और अगले दो साल का ये आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की रिसर्च की रिपोर्ट है, उनका अनुमान है कि अगले दो सालों में भी ऑयल इंडिया का जो आउटपुट है ये बढ़ता रहेगा, ठीक है। अगले दो से तीन परसेंट तक ये आउटपुट भी उनका बढ़ने की पूरी उम्मीद है जब हम ऑयल इंडिया का हम बात कर रहे हैं तो, ठीक है। लेकिन अब जो अर्निंग्स होगी, जो फाइनेंशियल ईयर 22 जो खत्म हुआ है, जो बहुत ही अच्छा साल था ऑयल इंडिया ONGC के लिए, वो अर्निंग्स अब थोड़ी सी रैशनलाइज हो जाएगी, लेकिन फिर भी कोविड के लेवल से ज्यादा ही रहेगी। लेकिन धीरे धीरे अब क्योंकि देखिए अब गवर्नमेंट ने भी जो है प्रॉफिट्स कैप कर दिए, अगर ये प्रॉफिट कैप नहीं कर किए होते तो शायद आपको अर्निंग और ऊपर लेवल को देखने को मिलती, आपको ये जो आर ओ आर ओ सी जो है और ऊपर लेवल को देखने को मिलती। तो अब ये क्या है, धीरे धीरे कम होंगे, ठीक है। तो अब ओवरऑल आप देखेंगे ऑयल इंडिया एक स्पेशल सिचुएशन जैसा एक स्टॉक है, बिल्कुल यहाँ पर है कि एक स्पेशल सिचुएशन, सिचुएशन बन रही है जहाँ पर तेल के भाव जो है वो अगर कम होते रहे तो कंपनी के लिए थोड़ा नेगेटिव हो सकता है। लेकिन तेल के भाव अगर थोड़े स्टेबल ही रहते हैं, यही 90 100 डॉलर के आसपास या बढ़ते हैं तो कंपनी के लिए थोड़ा पॉजिटिव हो सकता है। तो जो रिसर्च रिपोर्ट है आईसीआईसीआई ने जैसे 328 और एचडीएफसी ने 258 का टारगेट दिया हुआ है। दूसरी चीज है ऑयल इंडिया में वैल्यूएशन कंफर्ट भी बहुत है, ठीक है ना। अभी आप पीई भी देखेंगे उसका तीन के आ, कम आपको देखने को मिलेगा। Similarly price to book one के नीचे, मतलब बुक वैल्यू से भी नीचे ट्रेड कर रहा है, तो वैल्यूएशन को लेकर कंफर्ट है। देखिए बिजनेस में अनसर्टेनिटी है और वैल्यूएशन जो है वहां पर हमको आपको कंफर्ट देखने को मिल रहा है। अब देखिए यहां पर मैं किस हिसाब से देखता हूं ऑयल इंडिया को, समझ लीजिए पोर्टफोलियो में दस परसेंट ऑयल इंडिया है, ठीक है ना। तो ये तो किसी भी इन्वेस्टर के लिए बहुत ही रिस्की है, मैं तो कभी भी ऐसा नहीं करूं, क्योंकि दो चीजें हैं, ऑयल गैस के प्राइसेस रोज चेंज होते रहते हैं, कम होता है तो कभी किसी के लिए अच्छा है, ज्यादा होता है तो किसी के लिए अच्छा है, ठीक है। तो और दूसरी चीज है बहुत ही रेगुलेटेड है, यहाँ पर पॉलिटिकल फिर गवर्नमेंट का इंटरवेंशन बिल्कुल रहेगा, उसको आप हटा नहीं सकते हो। तो ये रेगुलेटेड बिजनेस है और यहाँ पर कोई भी अपना पोर्टफोलियो का पांच दस परसेंट हिस्सा ले ले तो बहुत ज्यादा रिस्क है। लेकिन अगर आपके पोर्टफोलियो में आपने एसेट एलोकेशन किया हुआ है, लेट्स से पॉइंट फाइव परसेंट, बहुत ज्यादा नहीं है, सौ में मतलब पचास पैसे के आसपास है या फिर एक रुपए के आसपास है सौ में, या उससे भी कम है, तो फिर एटलीस्ट क्या है कि आपके पोर्टफोलियो में, ठीक है ना, आपने रिस्क बहुत ज्यादा नहीं लिया है, जो कि बहुत जरूरी है, खासकर ऑयल इंडिया के केस में, वो आपको ध्यान में रखना है। हम कौन से अपने पोर्टफोलियो के स्टॉक में छह परसेंट आठ परसेंट का रिस्क ले सकते हैं, जहां पर स्टीडी ग्रोथ होता रहे, थोड़ा स्टीडी वहां पर जो जो बिजनेस है वहां का हमको आउटलुक के बारे में पता चलता रहे, जो बिजनेस है वहां पर गवर्नमेंट का रोज रोज का इंटरवेंशन ना हो, रेगुलेटरी जो है रोज रोज का नहीं हो, ठीक है ना, तो वहां पर फिर भी हम थोड़ा सा थोड़ा स्टेबल बिजनेस भी हो तो बहुत अच्छा है, तो उन सब बिजनेस में सोचा जा सकता है, ठीक है ना। लेकिन यहां पर कंपनियां क्या खराब है? नहीं। कंपनियां क्या ग्रोथ नहीं कर रही है? नहीं, सब कुछ कर रही है, सब कुछ बढ़िया है, लेकिन जो वैल्यूएशंस हैं वो यहां पर अभी आपको बिल्कुल आपको कंफर्टेबल दिखाई दे रहे हैं, ये एक पॉजिटिव चीज है। और जो दूसरी जो चीज है जो इन्वेस्टर्स को ध्यान में रखनी है, आपके एसेट एलोकेशन के फ्रेमवर्क में ये थोड़ा सा अगर कम रहे, ठीक है, मेरे पोर्टफोलियो में बहुत छोटा सा हिस्सा है कि कल अगर कुछ गड़बड़ हो भी जाती है तो फर्क उतना नहीं पड़ेगा, तो वो आपको ध्यान में बिल्कुल रखना है दोस्तों। तो ऑयल इंडिया पर हमने बात की, थोड़ा बहुत ONGC के बारे में बात की, विंडफॉल के बारे में भी बात की। मुझे उम्मीद आपको वैल्यू मिली होगी। आपके समय के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, और जरूर शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you दोस्तों।